नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में ठंड और बारिश मिलकर मचा रहा है कहर। Corona के मरीजों की सेवा में पाँच नए एम्बुलेंस होंगे तैनात। Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा में बरती जा रही है विशेष सावधानी। देश भर के स्वास्थ्य कर्मियों के लिए नई advisory हुई जारी। Corona लगा सकता है Bihar के सवा लाख शिक्षकों की ज्वाइनिंग पर ब्रेक। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Corona के मरीजों की सेवा में पाँच नए एम्बुलेंस होंगे तैनात। Bihar में Corona का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है। हालांकि अच्छी बात यह है कि अंठानवे फीसदी संक्रमित मरीज होम आइसोलेशन में ही है, लेकिन सरकार किसी भी तरह की परेशानी से बचने के लिए अपने स्वास्थ्य विभाग की तरफ से पाँच नए एम्बुलेंस की तैनाती की जाने वाली है। बताते चले कि एम्बुलेंस का अभी तक सिर्फ निबंधन कराया गया है, जो कि मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत हुआ है। हालांकि परिवहन विभाग के द्वारा सभी नए एम्बुलेंस की लिस्ट स्वास्थ्य विभाग को दी जा चुकी है, जिसके बाद अब इनकी तैनाती होनी बाकी है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव ने बताया है कि हर प्रखंड के लिए एम्बुलेंस खरीदा जा रहा है, जिसके लिए एक हजार अतिरिक्त एम्बुलेंस की खरीद के लिए टेंडर भी जारी किया गया है। दूसरी तरफ आज से हिट ऐप की मदद से ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की हेल्थ मॉनिटरिंग भी शुरू की गई है। Corona लगा सकता है Bihar के सवा लाख शिक्षकों की ज्वाइनिंग पर ब्रेक। Bihar में करीब सवा लाख शिक्षक पदों पर चल रही नियुक्ति प्रक्रिया पर एक बार फिर से देरी हो सकती है। जिस तरह से Bihar में Corona संक्रमण की रफ्तार बढ़ती जा रही है, उसके मुताबिक सरकार नियुक्ति की गतिविधियों पर ब्रेक लगा सकता है। बताते चले कि माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों को 17 और 18 जनवरी को नियुक्ति पत्र देने का ऐलान किया गया है। हालांकि काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण में भारी संख्या में अभ्यर्थियों की भीड़ जुट सकती है, जबकि राज्य में इक्कीस जनवरी तक किसी भी तरह की भीड़ लगाना गाइडलाइन के खिलाफ है। ऐसे में सरकार एक बार फिर से काउंसलिंग की प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकती है। आपको बताते चले कि इससे पहले भी करीब आधा दर्जन से अधिक बार शिक्षक काउंसलिंग का स्केड्यूल बदला जा चुका है। तो वहीं हाल ही में पंचायत चुनाव को लेकर भी इनके काउंसलिंग पर ब्रेक लगाई गई थी। वहीं अब Corona के हालात भी सवा लाख शिक्षकों की नियुक्ति पर ब्रेक लगा सकते हैं। Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा में बरती जा रही है विशेष सावधानी। Bihar में Corona के बढ़ते मामलों के बीच Bihar बोर्ड ने बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा ली जा रही है। आपको बता दें कि प्रैक्टिकल परीक्षा 20 जनवरी तक चलने वाली है। वहीं इसको लेकर Corona संक्रमण की रफ्तार को देखते हुए नियम कायदे के साथ प्रैक्टिकल की परीक्षा ली जा रही है। इसके तहत सेंटर पर विशेष सावधानी भी बरती जा रही है। साथ ही परीक्षार्थियों की भीड़ न लगे, इसको लेकर 20-20 बच्चों का ग्रुप बना दिया गया है। एक ग्रुप को एक बार में स्कूल में प्रवेश दिया जा रहा है, जिससे मात्र 20 बच्चे ही शामिल होंगे। तो वहीं एक दिन में 80 से 100 विद्यार्थियों की ही परीक्षा ली जा रही है। पहले ग्रुप की परीक्षा होने के बाद स्कूल को सैनिटाइज कराने के बाद ही दूसरे ग्रुप को एंट्री दी जाती है। वहीं सोशल डिस्टेंसिंग को ख्याल में रखते हुए इस बार सेंटर स्कूलों की संख्या भी कई गुना बढ़ाई गई है। वहीं जो बच्चे सर्दी खांसी से बीमार हैं, उनके लिए अलग कमरे में प्रैक्टिकल परीक्षा की व्यवस्था की गई है। बता दें कि 20 जनवरी तक Inter की प्रैक्टिकल परीक्षा चलने वाली है। Bihar में ठंड और बारिश मिलकर मचा रहा कहर। सूबे में शीतलहर वाली ठंड के साथ साथ बारिश का कहर दिख रहा है। ठंड और बारिश के लिए इस कॉम्बिनेशन ने लोगों को अपने अपने घरों में दुबकने को मजबूर कर दिया है। आपको बता दें कि मौसम वैज्ञानिक के अनुसार फिलहाल 14 जनवरी तक Bihar के अनेक जगहों पर हल्के से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं तेरह जनवरी के बाद से एक बार फिर से कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। बताते चले कि आईएमडी की तरफ से Bihar में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है, जिसके तहत वैज्ञानिकों का कहना है कि चौदह जनवरी तक यहां बारिश होती रहेगी। इस दौरान राज्य के तेरह जिलों में बारिश की संभावना है। वहीं राज्य में पश्चिमी और दक्षिणी पश्चिमी हवाएं चलने से कपकपाती ठंड अपना रंग दिखा रही है। जानकारी के अनुसार अगले चौबीस से अड़तालीस घंटे में हवा की गति में बदलाव होगा, जिससे ठंड बढ़ने के आसार है। Bihar दरोगा और Sergeant के चयनित अभ्यर्थियों को मिलेगा नियुक्ति पत्र। Bihar पुलिस दरोगा और Sergeant के चयनित अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी है। कोर्ट के आदेश के बाद अब हाल ही में बहाल हुए नवनियुक्त दो हजार बासठ दरोगा और दो सौ पंद्रह Sergeant को उनका नियुक्ति पत्र चौदह जनवरी से पच्चीस जनवरी तक दिया जाएगा, जिसके तहत जिन दरोगा का घर जिस डीआईजी के क्षेत्र में पड़ेगा उन्हें वहां पहुंचकर निर्धारित तारीख के बीच जाकर ज्वाइनिंग लेटर लेना होगा। इस दौरान सभी अभ्यर्थियों को अपना चयन पत्र, पहचान पत्र, फोटो और सभी मूल्य प्रमाण पत्र को चौदह जनवरी के पहले संबंधित डीआईजी कार्यालय में जमा करना होगा। जानकारी के मुताबिक दरोगा और Sergeant के नियुक्ति पत्र उनके गृह जिले के रेंज कार्यालय में मिलेगा, जिसमें योगदान का जिला लिखा रहेगा। इसके बाद अप्रैल में इन्हें Bihar पुलिस एकेडमी में बुनियादी प्रशिक्षण के लिए भेजा जाएगा। फिलहाल इसी योजना पर काम किया जा रहा है और एक दो दिनों में इसका आदेश भी जारी कर दिया जाएगा। बताते चले कि इन पदों पर दो हज़ार उन्नीस में ही बहाली निकाली गई थी, जो कि अब जाकर पूरी हो रही है। Patna Metro के लिए जल्द ही दूर होगी जमीन की समस्या। Bihar का पहला मेट्रो जो कि राजधानी Patna में बना जाना है, उसको लेकर जल्द ही जमीन संबंधित बाधाएं दूर होने वाली है। आपको बता दें, Patna Metro के लिए निर्माण company Patna metro rail corporation limited को राज्य सरकार के अधीन आने वाली जमीन मिल गई है। हालांकि केंद्र सरकार के कार्यालयों की करीब बयालीस सौ वर्ग मीटर से ज्यादा की जमीन Patna Metro निर्माण के लिए चाहिए। इसके लिए प्रारंभिक स्तर पर सहमति मिल गई है, लेकिन जमीन हस्तांतरण की प्रक्रिया पूरी होने में अभी वक्त लग रहा है और इसको लेकर राज्य और केंद्र दोनों के ही अधिकारी जुटे हुए हैं। इसके तहत हाल ही में केंद्र के साथ उच्च स्तरीय बैठक में भी Patna Metro को जमीन हस्तांतरण और अन्य मामलों को लेकर जल्द दूर कर तेजी से काम पूरा करने का निर्देश अफसरों को दिया गया है। बताते चले कि अभी Patna Metro के प्रॉपर्टी कॉरिडोर का काम चल रहा है, जो मलाही पकड़ी से बैरिया स्थित आईएसबीटी बस स्टैंड तक है। विधान परिषद की चौबीस सीटों के लिए NDA और विपक्षी गठबंधन में तालमेल बिगड़ा। Bihar विधान परिषद के स्थानीय प्राधिकार के तहत चौबीस सीटों पर चुनाव होना है। इसको लेकर अब तक कोई तारीख जारी नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले राज्य के सत्ता पक्ष और विपक्ष की पार्टी के अंदर अपने ही सहयोगी दलों के बीच मनमुटाव हो गया है। NDA के भीतर भाजपा और जदयू के बीच सीटों के तालमेल को लेकर विवाद चल रहा है, जिसके तहत जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने भाजपा से आधी सीट की मांग की है, जिसके बाद भाजपा ने भी कुशवाहा के बयान को सिरे से खारिज कर दिया। तो वहीं दूसरी तरफ महागठबंधन में फिर से राजद ने कांग्रेस को खफा कर दिया है। जानकारी के मुताबिक चौबीस सीटों में से तेईस सीटों पर राजद अपने उम्मीदवार खड़े करने की तैयारी में है, तो बची एक सीट बांका को सीपीआई को देने की तैयारी में है। ऐसे में अब कांग्रेस के खाते में एक भी सीट नहीं आने की बात से एक बार फिर से राजद और कांग्रेस आमने सामने हो गए हैं। इसके तहत पार्टी के वरिष्ठ नेता डॉक्टर अशोक कुमार ने खुलकर राजद के साथ गठबंधन का विरोध भी किया है। इस साल JEE Advanced के लिए आवेदन करना हुआ महंगा। देश भर के इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिले के लिए होने वाले एंट्रेंस एग्जाम JEE Advanced के लिए आवेदन करना स्टूडेंट्स को महंगा पड़ने वाला है। दरअसल इस साल से रजिस्ट्रेशन की फीस को अट्ठाईस सौ रुपए से बढ़ाकर चौंतीस सौ रुपए करने के प्रस्ताव तैयार किए गए हैं। वहीं महिला, एससी, एसटी और दिव्यांग छात्रों के लिए इसे चौदह सौ रुपए से बढ़ाकर सत्रह सौ रुपए करने की तैयारी हो रही है। इसके अलावा नॉन सार्क देशों से आने वाले स्टूडेंट्स को अब एक सौ पचास अमेरिकी डॉलर के बजाय दो सौ अमेरिकी डॉलर चुकाने पड़ेंगे, जबकि सार्क देशों के स्टूडेंट्स अगर JEE Advanced के लिए आवेदन करते हैं तो उन्हें रजिस्ट्रेशन फीस सौ अमेरिकी डॉलर लगेंगे। बताते चले कि यह प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिस पर फैसला अगले सप्ताह ज्वाइंट एडमिशन बोर्ड 2022 की बैठक में होने वाला है। इस बैठक में रजिस्ट्रेशन फीस के साथ ही मेंस और एडवांस की तारीख भी निर्धारित की जाएगी। आपको बता दें कि यह बैठक शिक्षा मंत्रालय की अध्यक्षता में होगी, जिसमें कई परीक्षा एजेंसियां भी शामिल होंगी। राजद ने विधान परिषद चुनाव के लिए बारह उम्मीदवारों को दी हरी झंडी। Bihar में स्थानीय निकाय के तहत विधान परिषद की चौबीस सीटों पर चुनाव होने वाले हैं। इस बीच चुनाव की तारीख अभी घोषित नहीं हुई है, लेकिन राजद ने बिना महागठबंधन से राय मशवरा किए ही अपने बारह उम्मीदवारों के नाम तय कर दिए हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक राजद ने जिन उम्मीदवारों के नाम तय किए हैं उसमें वैशाली से सुबोध कुमार, औरंगाबाद से अनुज कुमार सिंह, गया से रिंकू यादव, मुंगेर से अजय सिंह, भागल भोजपुर से अनिल सम्राट, पश्चिमी चंपारण से इंजीनियर सौरभ कुमार, रोहतास से कृष्ण कुमार सिंह, दरभंगा से उदय शंकर यादव, सिवान से विनोद जायसवाल, नवादा से श्रवण कुमार, पूर्वी चंपारण से बबलू देव और बेगूसराय खगड़िया से मनोहर यादव शामिल है। आपको बता दें कि इन नामों की आधिकारिक तौर पर पुष्टि अभी नहीं हुई है, लेकिन राजद ने इन उम्मीदवारों को हरी झंडी देते हुए चुनाव प्रचार में लगने की बात कही है। ऐसे में महागठबंधन के ही सहयोगी दल कांग्रेस ने राजद पर नाराजगी भी जताई है। दूसरी तरफ वाम दल को राजद ने राजद से फिलहाल कोई आपत्ति दिखाई नहीं दी है। Tej Pratap Yadav ने जदयू को राजद के साथ आने की कही बात। Bihar की सियासत इन दिनों फिर से तेज हो गई है। दरअसल विपक्षी दल राजद, जो कल तक जदयू और नीतीश कुमार की आलोचना में दिन रात लगी रहती थी, वहीं राजद अब खुलेआम जदयू को साथ लाने की बात कर रही है। अब लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और हसनपुर सीट से राजद विधायक Tej Pratap Yadav ने भी खुले तौर पर जदयू को साथ लाने की बात कह दी है। जानकारी के अनुसार एक न्यूज चैनल के साथ बातचीत करते हुए तेज प्रताप ने कहा कि Bihar को आगे बढ़ाने के लिए जदयू को साथ लाना होगा। साथ ही उन्होंने तेजस्वी यादव के बयान पर समर्थन देते हुए कहा कि सबको साथ लेकर चलना चाहिए। इस दौरान उन्होंने सीएम पद की मंशा भी साफ की है और कहा है कि अगर राजद और जदयू एक साथ आती है तो भी Bihar के सीएम तेजस्वी यादव ही होंगे। इस दौरान न्यूज चैनल से बात करते हुए यह भी कहा गया कि खरमास के बाद Bihar में सियासी पलट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। देश भर के स्वास्थ्य कर्मियों के लिए नई advisory हुई जारी। देश भर में तीसरी लहर का प्रकोप जारी है और बड़ी संख्या में लोगों का इलाज करने वाले स्वास्थ्यकर्मी ही संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं, जिस कारण से सरकारी अस्पतालों में उनकी कमी हो रही है। इसको देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने Bihar समेत सभी राज्यों में काम करने वाले स्वास्थ्यकर्मियों के लिए नई advisory जारी की है, जिसके तहत अब पूर्व में संक्रमित हुए स्वास्थ्य कर्मचारी को अगर Corona के लक्षण नहीं दिख रहे हैं तो वो ठीक हो चुके हैं तो वो तीन से चार दिन के अंदर ही पीपीई किट पहनकर काम कर सकते हैं। हालांकि काम के लिए उन पर दबाव नहीं दिया जाएगा। वहीं हल्के लक्षण वाले कर्मचारी घर पर ही आइसोलेशन में रह सकते हैं। नियम के अनुसार गंभीर लक्षण वाले स्वास्थ्यकर्मी को ही अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा। यह नियम प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, मेडिकल कॉलेज अस्पताल समेत अनुमंडलीय अस्पताल में जारी रहने वाला है।
राजधानी Patna में गणतंत्र दिवस समारोह पर लगा Corona का ग्रहण। Bihar की राजधानी Patna में हर साल 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर आयोजित होने वाले राजकीय समारोह पर इस बार Corona ने ग्रहण लगा दिया। संक्रमण के डर से इस बार के कार्यक्रम को काफी छोटा रखा जा रहा है, जिसके तहत राजकीय समारोह में केवल आठ विभागों की झांकियां ही निकाली जाएंगी। साथ ही परेड में भी केवल बारह टुकड़ियां शामिल होगी। तैयारी को लेकर बीते दिन Patna के कमिश्नर ने डीएम एसएसपी समेत तमाम अधिकारियों के लिए साथ जायजा लिया और कई फैसले लिए, जिसके तहत गांधी मैदान में पार्किंग, साफ सफाई, पानी और प्राथमिक चिकित्सा की तैयारी को भी पूरा करने का निर्देश दिया गया है। साथ ही स्पेशल गेस्ट के लिए गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है। वहीं सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठने की व्यवस्था भी कर दी जाएगी। हालांकि आम लोगों के शामिल होने पर फैसला अभी तक नहीं आया है। इन यात्रियों को railway station और airport पर नहीं करानी होगी Corona की जांच। Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने केंद्र सरकार के आदेश के बाद से ही कोविड 19 की जांच व्यवस्था में बदलाव कर दिया है, जिसके तहत Bihar के वैसे लोग जो देश के अंदर ही यात्रा करना चाहते हैं और उनमें लक्षण नहीं पाए जा रहे हैं तो उन्हें कोविड टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है। ये नियम रेलवे और फ्लाइट के सफर पर लागू रहेगी। हालांकि विदेश से आने वाले यात्रियों को Corona जांच करवाना ही होगा। बताते चले कि ये नए नियम आईसीएमआर की तरफ से देश भर में लागू किए गए। इस देश भर में लागू किए गए हैं। इस गाइडलाइन से Bihar के सभी जिलों को भी अवगत करा दिया गया है, जिसके बाद अब उन यात्रियों को काफी सुविधा होगी जो रोजाना रेलगाड़ियों से सफर करते हैं। ऐसे में इन यात्रियों को बार बार अपनी टेस्टिंग कराने की जरूरत नहीं होगी। शराबबंदी पर Bihar सरकार को सुप्रीम कोर्ट से लगी फटकार। Bihar सरकार की महत्वाकांक्षी शराबबंदी कानून से देश का सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट नाराज है और एक बार फिर से मुख्य न्यायाधीश ने शराबबंदी कानून को लेकर Bihar सरकार को जमकर डांटा है। जानकारी के अनुसार Bihar सरकार ने शराबबंदी कानून के तहत पकड़े गए आरोपियों की जमानत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में कई अपील किए हैं। इनमें से जुड़े कई मामलों की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि इन मामलों की वजह से अन्य सुनवाई नहीं हो पा रही है। साथ ही इस दौरान सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने Bihar सरकार की तरफ से आरोपियों को जमानत के खिलाफ दायर की गई चालीस अपीलों को एक साथ ठुकरा दिया है। इस दौरान एससी ने भी ये कहा है कि इस कानून से Patna हाईकोर्ट के कामकाज भी प्रभावित हुए हैं। वीवो की जगह ये कंपनी करेगी आईपीएल की स्पॉन्सरशिप। आईपीएल 2022 सीजन अब वीवो आईपीएल नहीं कहलाएगा। मोबाइल कंपनी वीवो ने आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप से अपना हाथ पीछे खींचने का फैसला किया है, जिसके बाद आईपीएल ने टाटा को इसकी स्पॉन्सरशिप दे दी है। अब अगले सीजन में Indian Premier League Tata IPL के नाम से जानी जाएगी। चीन की मोबाइल कंपनी वीवो अब आईपीएल के साथ अपना जुड़ाव समाप्त करने के लिए तैयार है। बताते चले कि बीते दिन मंगलवार को आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की बैठक के दौरान स्पॉन्सरशिप में बदलाव पर फैसला लिया गया है। ये भी बता दें कि वीवो और आईपीएल के बीच ये अनुबंध आईपीएल 2023 सीजन के बाद समाप्त होना था, लेकिन दोनों पक्ष समय से पहले अलग हो रहे हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का जवाब हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मोहित कुमार, बिट्टू कुमार, पल्लवी सिंह, ब्रजेश कुमार, मिथुन कुमार, रंजीत कुमार, नीलेश कुमार, मोहम्मद इम्तियाज, साकेत अली, अनिल कुमार, अनमोल। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टेस्ट टीम का सबसे बेहतरीन कप्तान कौन है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।